डियर स्टूडेंट्स, हमने कल जो है सत्ता की परिभाषा पढ़ी थी। सत्ता अथॉरिटी क्या होती है, सत्ता की परिभाषा हमने पढ़ी थी। और सत्ता में हमने देखा था कि सत्ता क्या है। कई बार यानी सत्ता को स्वीकार करने के पीछे क्या होती है, भय या मजबूरी नहीं होती है, ठीक है। इसमें यानी शक्ति के पीछे भय और मजबूरी हो सकती है, लेकिन सत्ता में जो है वो किस चीज़ का गुण होता है, आदेश का पालन स्वैच्छिक रूप से किया जाता है, यानी अपनी मर्जी से किया जाता है, ठीक है। स्वेच्छा से उन निर्देशों का अगर पालन करें तो वो सत्ता हो जाए। तो इसका मतलब अगर सत्ता में शक्ति और वैधता दोनों शामिल होती है, ठीक है, तो सत्ता वैधता के बराबर है, सत्ता में वैधता का गुण होता है। यानी शक्ति में अगर वैधता मिल जाए, शक्ति में वैधता का गुण आ जाए तो वो सत्ता बन जाएगा। जैसे हमने एग्जाम्पल लिया था कल कि जब शक्ति में वैधता जुड़ती है तो वो क्या बन जाती है, सत्ता कहलाती है। जैसे हमने कल पुलिस वाले का उदाहरण लिया था, ठीक है, तो हेनरी फेयोल ने परिभाषा क्या दी है, हेनरी फेयोल ने सत्ता की परिभाषा दी है कि जब सत्ता आदेश देने का अधिकार है और आदेश को पालन करवाने की शक्ति है। सत्ता जिसके हाथ में है वो आदेश देता है और उसको साथ में उस आदेश का पालन भी करवाता है, उसके पीछे शक्ति पावर है, ठीक है। अब सत्ता के पालन का आधार क्या है, क्यों लोग उसके सत्ता का पालन करते हैं, ठीक है। तो अगला हमारा हेडिंग है सत्ता के पालन का आधार। सत्ता के पालन, लोग सत्ता का पालन क्यों करते हैं, ठीक है। तो एक व्यक्ति सत्ता का पालन निम्न कारणों से करता है। क्या कारण है? नंबर एक, विश्वास। लोग सत्ता का पालन इसलिए करते हैं कि क्योंकि उन्हें विश्वास है कि भाई जो आदेश देने वाला है वो हमेशा हमारे भले के आदेश देगा, ठीक है। तो एक व्यक्ति सत्ता का पालन इसलिए करता है कि उसका महत्वपूर्ण तत्व है कि सत्ताधारी के प्रति लोगों का विश्वास है, ठीक है, कि जितना विश्वास अधिक होगा लोग उसके आदेशों का उतना ही अधिक पालन करेंगे, क्योंकि उन्हें पता है कि इस सत्ता के आदेश का पालन करने से हमें कोई नुकसान नहीं है, वो हमारे हित की बात करेगा, ठीक है। एक तानाशाह व्यक्ति है या अगर किसी देश का प्रधानमंत्री है या कोई पुलिस अधिकारी है तो उसके आदेशों का पालन हम इसलिए करते हैं क्योंकि हमें उस पर विश्वास है।
और विश्वास के कारण ही लोग उसके आदेशों का पालन करते हैं। ठीक है? तो सत्ता पालन का महत्वपूर्ण तत्व क्या है? कि सत्ताधारी के प्रति लोगों में विश्वास होता है और जितना विश्वास अधिक होगा उतना ही वो आदेशों का पालन आसानी से कर सकता है। तो सत्ता पालन का आधार पहला क्या है? विश्वास। अगर उससे लगे, अभी कोई कहता है कि अपना, अपनी गर्दन काट लो, तो शायद हम उस आदेश का पालन नहीं करें, क्योंकि हमें उस पर विश्वास नहीं है कि यार वो तो हमें ही मारने की बात कर रहा है। अपने आप को गोली से उड़ाओ, अगर कोई आदेश ये दे तो क्या हम पालन करेंगे? नहीं, क्योंकि हमें पता है कि जो आदेश देने वाला है वो सदैव हमारे हित की बात करेगा, इसलिए हम उसके आदेश का पालन। तो सत्ता पालन का पहला आधार क्या होता है? विश्वास। नंबर दो, एक रूपता। सत्ता पालन का जो दूसरा आधार है वो है एक रूपता, कि जो सत्ता जो हमें आदेश देगा वो सबको एक जैसा आदेश देगा, उसमें आदेश में भिन्नता नहीं होगी कि एक व्यक्ति को तो अगर वो दंड देता है और एक व्यक्ति को वो जो है उसकी तारीफ करता है या उसको इनाम देता है तो वो दूसरा आदेश पालन नहीं करेगा, क्योंकि अलग-अलग व्यक्ति के लिए अलग-अलग आदेश दिया है उसने। ठीक है, तो एक रूपता का गुण जब तक नहीं होगा तब तक सत्ता स्वीकार नहीं की जा सकती। ठीक है, तो सत्ता पालन के विचारों और आदर्शों की एकरूपता होनी चाहिए, यानी सबके लिए समान आदेश हो और ए, एक ही जैसा आदेश मिले। ठीक है, अर्थात उदारवाद, समाजवाद जैसी विचारधारा के सहारे से सत्ता स्थापित की जाती है। ठीक है, तो एक रूपता होता है, सत्ता में एक रूपता का गुण होना चाहिए। ये समय के अनुसार बदलने वाली नहीं होनी चाहिए कि अगर दो व्यक्तियों ने साथ में मर्डर किया तो एक व्यक्ति को फांसी दे दी और एक व्यक्ति को छोड़ दिया, तो उस व्यक्ति के मन में भी आएगा कि यार मुझे क्यों सर, मैंने दो, हम दोनों ने सेम अपराध किया, लेकिन एक को फांसी और एक को माफ कर दिया, यानी एक रूपता नहीं है आदेश में, तो उसके पालन, आदेशों का पालन नहीं किया जाए। तो एक रूपता होना ही आवश्यक। तीसरा है लोकहित। लोकहित अर्थात जनता का हित। हम सत्ता के पालन का आधार जो है, आ, सत्ता का पालन इसलिए करते हैं क्योंकि उस, उनके आदेशों का पालन करने से हमारा हित है, हमारा नुकसान नहीं है, और नुकसान नहीं है इसलिए हम उसके आदेश का पालन करते हैं। तो सत्ता पालन के जो तीसरी विशेषता है वो है लोकहित, यानी जनता का हित। अगर जनता का हित नहीं होता तो शायद हम उसके आदेश का पालन नहीं करते। ठीक है, तो जनता का हित हमें पता है कि हम आदेश का पालन करेंगे तो इससे हमारा कोई नुकसान नहीं है। जैसे एक कानून बना हुआ है कि सब चोरी करने पर सजा होगी, तो हम चोरी नहीं करते हैं। क्यों नहीं करते हैं? क्योंकि चोरी करने में किसी का हित नहीं। तो सत्ता हमेशा ऐसे ही आदेश देती है जो जनता के हित से जुड़े हो, जो लोक कल्याण से जुड़े हो, जनता के कल्याण जिसका होता। तो हम राज्य के आदेशों का पालन क्यों करते हैं? क्योंकि ये हमारे हित में है। और इसलिए हम जैसे उदाहरण दे दें कि यातायात नियमों का पालन क्यों करते हैं हम, कि भाई हेलमेट लगाओ, ठीक है, शराब पी करके ड्राइविंग मत करो, ठीक है, अपने पास जो है लाइसेंस रखो, एक ओवर स्पीड मत रखो, स्पीड ज़रूरत से ज़्यादा स्पीड नहीं होनी चाहिए, क्रॉसिंग पे रुकना चाहिए। इन सब आदेशों के पालन करने से क्या हमारा नुकसान है? नहीं, इसमें हमारा हित ही है कि हेलमेट पहनने से अगर एक्सीडेंट हो जाए तो कम से कम हम बच सकते हैं, ठीक है। रेड लाइट रुकने से सभी को आने जाने में आसानी होती है, ठीक है। ओवर स्पीड रखने से हो सकता है एक्सीडेंट हो जाए। तो इन नियमों के पालन करने से हमारा हित है और इसीलिए हम उनके आदेश का पालन करते हैं, ठीक है। तो हम राज्य के आदेशों का पालन इसलिए करते हैं क्योंकि इसमें हमारा हित है और इसलिए उनके पालन किया जाता है। फॉर एग्जाम्पल, यातायात नियमों का पालन क्यों करना, सरकार क्यों करवाती है? क्योंकि इससे जनता का हित है। यातायात पुलिस अधिकारियों का फ़ायदा नहीं है, इसमें हमारा फ़ायदा है कि अगर उन आदेशों का पालन करेंगे तो हम सेफ्टी से जो है वाहन का उपयोग कर सकते हैं। चौथा, दबाव। तो सत्ता पालन का चौथा आधार क्या है? दबाव, प्रेशर। अनेक बार दबाव और शक्ति के कारण भी सत्ताधारी के आदेशों का पालन किया जाता है। कभी-कभी जबरदस्ती गवर्नमेंट हमसे आदेशों का पालन करवाती है, दबाव के द्वारा भी करना, और हमें, हम चाहते हैं कि हमारे हित में नहीं है लेकिन फिर भी हम उसके आदेश का पालन करते हैं, ठीक है। जैसे कोरोना महामारी के समय जबरदस्ती घरों में लोगों को रखा गया, ठीक है, तो दबाव डाला गया, प्रेशर डाला गया। तो कभी-कभी दबाव के कारण भी हम आदेशों का पालन, ये चार आधार होते हैं सत्ता पालन के आधार, ठीक है। तो ये सत्ता पालन के चार आधार पूछे जा सकते हैं, कौन-कौन से? विश्वास, एकरूपता, लोकहित और दबाव। अब आता है सत्ता के रूप। सत्ता कितने प्रकार की होती है? फॉर्म्स ऑफ द अथॉरिटी, सत्ता के रूप। तो एक विद्वान हुए हैं, प्रसिद्ध विद्वान हुए मैक्स वेबर। मैक्स वेबर, उन्होंने सत्ता के जो है वो तीन रूप बताए हैं। कितने रूप बताए? सत्ता के तीन रूप बताए हैं। नंबर एक, परंपरागत सत्ता। परंपरागत सत्ता।
नंबर दो, करिश्माई सत्ता, करिश्माई सत्ता। और नंबर तीन, कानूनी या तर्कसंगत, कानूनी या तर्कसंगत सत्ता। तो मैक्स वेबर ने पूछा जा सकता है एक नंबर का, मैक्स वेबर ने सत्ता के कितने रूप बताए हैं? सत्ता के तीन रूप बताए हैं, ठीक है, परंपरागत सत्ता, करिश्माई सत्ता और कानूनी सत्ता या तर्कसंगत सत्ता। अब देखिए परंपरागत सत्ता क्या होती है। परंपरागत का मतलब कुछ सत्ता का हम आदेश का पालन इसलिए भी करते हैं क्योंकि परंपरागत रूप से ऐसा उचित है। जैसे परंपरागत रूप में राजाओं के, राजा महाराजा होते थे, वो उनके पास कोई कानूनी सत्ता नहीं थी, लेकिन हम उनके आदेश का पालन इसलिए करते थे क्योंकि परंपरागत रूप में सभी लोग इसके आदेश का पालन करते थे। जैसे परिवार में हमारे पिताजी या हमारे जो बुजुर्ग हैं, हमेशा उनका कहना क्यों मानते हैं? क्योंकि ये परंपरागत रूप से सही है, ठीक है। तो परंपरागत सत्ता का मतलब हो गया कि इस सत्ता में, इस सत्ता का मुख्य आधार क्या होता है? परंपरा होता है और इतिहास होता है। राज, राजतंत्र में राजाओं के आदेश का पालन क्यों किया जाता है? परंपरागत के राजा के बाद उसका बेटा राजा बनता, हम उसे राजा स्वीकार करते, उसके मृत्यु के बाद उसका बेटा राजा होता। तो ये परंपरा किसी नियम में लिखा हुआ नहीं था कि भाई राजा यही होगा, लेकिन परंपरा ये थी कि भाई राजा का बेटा राजा होगा और इतिहास उससे जुड़ा होता, इसलिए हम उसके आदेश का पालन करते। तो परंपरागत सत्ता का आधार दो चीज़ें होती है, एक तो परंपरा और एक इतिहास। कोई भी व्यक्ति वंश या परंपरा के आधार पर सत्ता का प्रयोग करता है तो वो परंपरागत सत्ता कहलाती है, ठीक है। जैसे हमारे घर में देखें कि दादाजी के आदेश का पालन कौन करते थे? पिताजी। पिताजी के आदेश का पालन करते हैं हम, हमारे आदेश का पालन हमारी संतानें करेगी। तो ये परंपरागत रूप से जुड़ा हुआ है, ऐतिहासिक रूप से जुड़ा हुआ है। तो दो चीज़ें इसके परंपरागत सत्ता का आधार होती है, परंपरा और इतिहास। अब आती है करिश्माई सत्ता। नाम से पता लग रहा है, करिश्मा मतलब कोई ऐसा व्यक्ति, ऐसा योग्य व्यक्ति हो जिसके आदेशों का पालन हम इसलिए करते हैं क्योंकि वो बहुत ज़्यादा योग्य है और उसके आदेश का पालन करने से हमें कोई नुकसान नहीं है, ठीक है। तो इसका परंपरागत सत्ता का उदाहरण दे सकते हैं परिवार, परिवार में वृद्धों की सत्ता, ये परंपरागत सत्ता का उदाहरण है, ठीक है। अब करिश्माई सत्ता क्या है? इस सत्ता में किसी व्यक्ति के गुण और चमत्कारों के कारण, किसी व्यक्ति के गुण और चमत्कार के कारण उसके आदेशों का पालन किया जाता है। जैसे बहुत से नेता हुए हैं हमारे यहाँ, पंडित जवाहरलाल नेहरू है, इंदिरा गांधी है, वर्तमान में नरेंद्र मोदी है, प्रधानमंत्री है, साथ में उसके ऐसे गुण भी हैं। इसका मतलब एक आदेश से जो है पूरे भारत की जनता उसके आदेशों का पालन करती है। ठीक है, तो इसमें जनता उसके इशारों पर बड़े से बड़ा त्याग करने के लिए तैयार होती है, क्योंकि उसमें एक करिश्मा है, उसमें ऐसा चमत्कार है, क्योंकि उसके आदेशों का पालन करने से हमारा हित है। ठीक है, और वो व्यक्ति योग्य है, उसमें ऐसा गुण है, इसलिए हम उसके आदेशों का पालन करते हैं। ठीक है, तो अगर हम देखें, इसका उदाहरण दे सकते हैं हम महात्मा गांधी। इनके पास कोई पावर नहीं था, कोई बड़े पद पे नहीं थे, लेकिन फिर भी उनमें करिश्मा था, उनमें चमत्कार था, उनके आदेशों का पालन हजारों की पब्लिक, लाखों की पब्लिक करती थी। ठीक है, महात्मा गांधी है, अटल बिहारी वाजपेयी है, ठीक है, और इंदिरा गांधी है। इनके पास करिश्माई सत्ता थी। ये जो जैसा कहते थे अपने आप पब्लिक उनका करती थी। वर्तमान में देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी है, तो ये सब करिश्माई सत्ता का आधार है। इनके पीछे हजारों की पब्लिक जो है जुड़ी होती है। इनके एक आदेश के से पूरी पब्लिक, जैसे महात्मा गांधी ने जितने भी आंदोलन चलाए, चाहे असहयोग आंदोलन हो, सविनय अवज्ञा आंदोलन हो, भारत छोड़ो आंदोलन हो, उनमें हजारों की, जो वो कहते हैं कि भाई विदेशी वस्तु का बहिष्कार करो, हजारों की भीड़ विदेशी वस्तुओं की होली जलाने लगी। ठीक है, अब सविनय अवज्ञा, अंग्रेजों के आदेशों को पालन मत करो, उनके आदेशों की अवज्ञा करो, तो हजारों लोग पूरे भारत में ये बड़े बड़े आंदोलन इसलिए हुए क्योंकि उनके पीछे करिश्माई सत्ता थी। ठीक है, अब आती है आपके तीसरे प्रकार की कानूनी तर्कसंगत। इसमें न तो परंपरा होती है न करिश्मा होता है, बल्कि इसमें कानून जो है वो सत्ता का आधार होता है। कानून या विधि जो है वो सत्ता का आधार होती है। इसमें कानून में उन चीज़ों को लिख दिया जाता है जिसका पालन आपको करना जरूरी है। ठीक है, तो इस प्रकार की सत्ता, कानूनी तर्कसंगत सत्ता में न तो परंपरा होती है और न किसी व्यक्ति का करिश्माई नेतृत्व होता है, बल्कि इसके पालन का आधार होता है कानून, और कानून के द्वारा ही, कानून में ही सत्ता निहित होती है। जैसे हम कहें कलेक्टर, जिले के जिला कलेक्टर का आदेश सभी व्यक्ति करते हैं क्योंकि उसके पास क्या है, कानूनी शक्ति है।
ठीक है, तो एक थाना अधिकारी पूरे थाने का कंट्रोल उसके नियंत्रण में होता है, एक जिला कलेक्टर पूरे जिले का नियंत्रण उसके कंट्रोल में। तो, तो ये कलेक्टर के आदेश का पालन करना, ठीक है, तो कलेक्टर की सत्ता किसका उदाहरण है? कानूनी सत्ता का। ठीक है, तो तीनों का हमने एग्जाम्पल लिए, परंपरागत सत्ता, परिवार में वृद्ध की सत्ता किसका उदाहरण है? परंपरागत सत्ता। व्यक्ति के गुण और चमत्कार, जैसे महात्मा गांधी, अटल बिहारी वाजपेयी, इंदिरा गांधी, नरेंद्र मोदी, ये सब करिश्माई सत्ता का उदाहरण है। पद तो है लेकिन करिश्मा भी है इनके हाथ में, इनके साथ। और कलेक्टर की सत्ता या थाना अधिकारी की सत्ता, ये किसका उदाहरण है? ये कानूनी सत्ता का उदाहरण है। ठीक है, मैक्स वेबर तीन रूप मानते हैं और मैक्स वेबर का मानना है कि तीनों ही सत्ता का कोई शुद्ध रूप नहीं है। कभी-कभी इन दोनों जुड़ी होती है, जैसे नरेंद्र मोदी के साथ कानूनी सत्ता भी है और साथ में करिश्माई सत्ता भी है। ठीक है, राजा महाराजाओं के समय परंपरागत सत्ता थी, साथ में कानूनी सत्ता भी थी, करिश्माई सत्ता भी थी। ठीक है, ये दोनों तो एक शुद्ध रूप नहीं है, बल्कि सत्ता के तीन रूप होते हैं। ठीक है भाई, तो ये हो गया आपका सत्ता के प्रकार, सत्ता के तीन रूप। तो ये सत्ता का एग्जाम पूरा हो गया आपके टॉपिक। अब हम बात करते हैं तीसरा, शक्ति पढ़ लिया, सत्ता पढ़ लिया, अब तीसरी चीज जो बची है वो है वैधता, लेक्टिमेसी। ठीक है, अब वैधता को लेक्टिमेसी कहते हैं अपन। लेक्टिमेसी का मतलब क्या होगा? लेक्टिमेसी का मतलब हो गया कि शुद्ध रूप से अगर किसी सत्ता का प्रयोग किया जाए तो वो लेक्टिमेसी के अंतर्गत आ जाए। ठीक है, अब ये लेक्टिमेसी जो शब्द है वो किससे मिलकर के बना हुआ है? लेक्टिमेसी जो शब्द है वो वास्तविक रूप में अगर हम देखें तो दो शब्दों से मिलकर के बना है। वैधता को इंग्लिश में कहते हैं लेक्टिमेसी, और लेक्टिमेसी जो शब्द है वो इस शब्द की उत्पत्ति लेटिन भाषा के शब्द से हुई है। लेटिन शब्द है लेक्टिमस, लेक्टिमस लेटिन भाषा के शब्द लेक्टिमस से हुई है, जिसका अर्थ होता है कानूनी।
या लॉफुल। लैटिन भाषा के शब्द लेक्टिमस से हुई है। लेक्टिमस को कहते हैं कानूनी, लॉफुल या कानूनी, ठीक है। तो प्लेटो, जितने भी यूनानी विद्वान है, प्लेटो है, अरस्तु है, मनु है, कौटिल्य है, ये भारतीय विचारक हैं, आदि ने भी राज्य या राजा की, राजा को वैधता का महत्वपूर्ण स्रोत माना है। उन्होंने माना था कि राजा के पास कौन सी शक्ति होती है, वैधता होती है, यानी राजा वैधता का सबसे बड़ा रूप है, ठीक है। राजा को महत्वपूर्ण वैधता, उसके पीछे कौन सा गुण माना है, वैधता का। तो वैधता वह कारण होती है जिन कारणों से हम किसी भी सत्ता को स्वीकार करते हैं। किसी भी सत्ता को स्वीकार करने का आधार वैधता है। वो वैध व्यक्ति है, इसलिए हम उसके आदेशों का पालन करते हैं, ठीक है। वैधता में एक चीज शामिल होती है, कौन सी? सहमति। हम अपनी मर्जी से उसके आदेशों का पालन करते हैं और उसके पीछे हमारी सहमति होती है। और जब तक सहमति या वैधता नहीं होगी तब तक हम उसके आदेशों का पालन नहीं करेंगे और वो केवल शक्ति होगी, वैधता नहीं है। यानी यदि किसी राजनीतिक व्यवस्था में जनता की स्वीकृति या सहमति नहीं हो तो वह अधिक लंबे समय तक शासन नहीं कर पाएगा। फ्रांस की क्रांति क्यों हुई थी? क्योंकि वहां के राजा के आदेशों का पालन इसलिए नहीं किया जाता था कि हमें जनता को लगता था कि वो अत्याचारी है, तो वैधता नहीं थी। तो किसी भी सत्ता को वैध बनाने के लिए साधन कौन-कौन से साधन होते हैं? तो वैधता प्राप्त करने के जो साधन होते हैं, तो सत्ता को वैधता या वैध बनाने के क्या-क्या साधन होते हैं? सत्ता को वैध बनाने के क्या-क्या साधन होते हैं? तो अगर हम बात करें कि सत्ता वैध कब बन जाती है, ये उनके साधन होते हैं। एक तो मतदान, वोटिंग। जैसे गांव का सरपंच हमने चुन लिया तो मतदान से हमने जो गांव का सबसे प्रमुख मुखिया है उसको चुन लिया, मतदान। दूसरा जनमत, हजारों लोग उसका जनमत का आदेश का पालन करते हैं, ठीक है। संचार का साधन, संचार के साधन और राष्ट्रवाद। तो सत्ता को वैध बनाने के चार साधन होते हैं, एक मतदान, दूसरा जनमत, जनता का मत, जनता की राय, ठीक है, संचार के साधन, आधुनिक सत्ता में संचार के साधनों का प्रयोग करके और वैधता प्राप्त की जाती है, ठीक है। और चौथा जो है वो है राष्ट्रवाद, राष्ट्रवाद की भावना वैधता प्रदान करती है। तो ये चार साधन है जिससे वैधता प्राप्त की जाती है, ठीक है। अब देखिए वैधता एक्चुअल में होती क्या है? वैधता शक्ति <coughs> और सत्ता, इन दोनों के बीच की कड़ी होती है, ठीक है, इन दोनों के बीच में वैधता होती है। कोई भी शासक यदि शक्ति के आधार पर व्यक्ति या बाहरी रूप से शासन कर चलता है, लेकिन वैधता के द्वारा ही वह लोगों के हृदय पर शासन कर सकता है। शक्ति के द्वारा वो पद तो प्राप्त कर लेगा, केवल शक्ति के द्वारा। जैसे पुराने ज़माने में या हम कह सकते हैं कि कोई राजा किसी राज्य को जीतता था तो शक्ति के द्वारा वो जीतता था, लेकिन जनता जब तक उसे मन से स्वीकार नहीं करती, जब तक उसमें वैधता नहीं होती, तब तक उसे हम राजा नहीं मानते थे। और जब वो हमारी मन से वो स्वीकार हो जाता, यानी वैधता आ जाती, तो फिर वो जो है वो लंबे समय तक शासन कर सकता था, ठीक है। तो वैधता के द्वारा ही लोगों के हृदय पर शासन किया जा सकता है, ठीक है। आधुनिक समय में अगर हम देखें कि लोकतंत्र और अधिनायक तंत्र, ये दो शासन के प्रकार हैं। अधिनायक तंत्र तानाशाही कह सकते हैं अपन, कुछ व्यक्ति ताकत के द्वारा आप शासन कर लेते हैं, शासन पर अधिकार कर लेते हैं, तो वो अधिनायक तंत्र है, जनता की वैधता नहीं है उसमें। और लोकतंत्र में जनता की शक्ति के साथ साथ वैधता भी होती है, क्योंकि हमने उसको चुन करके भेजा है, जनता ने चुन करके भेजा है। तो लोकतंत्र में लोकतंत्र में वैधता का गुण होता है, जबकि अधिनायक तंत्र में जब तक वैधता नहीं आएगी वो केवल एक तानाशाही शासन होगा। और जब वैधता आ जाएगी, पब्लिक को ये लगेगा कि नहीं यार ये शासन अच्छा है, नेपोलियन बोनापार्ट है, ठीक है, जितने भी तानाशाह हुए हैं उनमें जब वैधता का गुण आ गया तो पब्लिक उनका कहना मानने लगी और हजार उन्होंने काफ़ी लंबे समय तक शासन किया। तो लोकतंत्र और अधिनायक तंत्र में यही मुख्य अंतर है कि लोकतंत्र का प्रधान लक्षण क्या होता है? वैधता, ठीक है, जबकि अधिनायक तंत्र शक्ति या बल प्रयोग से, शक्ति के दम पर वो शासन हथिया लेता है, ठीक है, और ये केवल शक्ति और बल प्रयोग पर ही आधारित होता है। तो लोकतंत्र और अधिनायक तंत्र में वैधता का ही अंतर होता है। लोकतंत्र में वैधता होती है, अधिनायक तंत्र में वैधता नहीं होती, बल्कि क्या होती है? शक्ति का या बल प्रयोग। तो प्राचीन राजतंत्र में यदि राजा किसी एरिया को जीत लेता, किसी क्षेत्र को जीत लेता और जनता की सहमति भी उसमें मिल जाती, तो वह राजा लंबे समय तक शासन कर सकता था। अकबर जो है, ठीक है, अकबर है, जहांगीर है, तो औरंगजेब, और वो भी शासन राजा तो था लेकिन वैधता का गुण नहीं था, इसलिए जगह जगह आंदोलन होते थे उसके शासनकाल में, ठीक है। तो जनता की सहमति हो जाती है तो वो लंबे समय तक पद पर रह सकता है। और यदि किसी सरकार में वैधता नहीं हो तो उसका तख्ता पलट हो जाता था, ठीक है। तो शक्ति और सत्ता, शक्ति में अगर वैधता शामिल नहीं है तो लंबे समय तक वो शासन नहीं कर सकता। तो ये हो गया आपके वैधता। वैधता लेक्टिमस शब्द से बनाना है जिसका अर्थ है लॉफुल, कानून, ठीक है। तो ये तीनों पॉइंट हो गए आपके, शक्ति, सत्ता और वैधता। अब हम तीनों में अंतर पढ़ते हैं, शक्ति, सत्ता व वैधता में संबंध। तीनों अवधारणाएं एक दूसरे से घनिष्ठ रूप से जुड़ी हुई है, ठीक है। कि शक्ति, पहली बात अगर कहें तो शक्ति के बिना समाज में शांति स्थापित नहीं हो सकती। शक्ति के बिना समाज में शांति स्थापित नहीं हो सकती, क्योंकि जब तक आपके हाथ में शक्ति नहीं होगी आपके कमजोर शासक साबित होंगे। शक्ति किसी भी हो, सेना की शक्ति हो, धन की शक्ति हो, कोई भी शक्ति हो, तो शक्ति का होना जरूरी है, क्योंकि शक्ति के बिना लोग आपका कहना नहीं मानेंगे और वो शांति स्थापित नहीं कर सकते। जैसे वर्तमान में राजनीतिक अधिकारियों के पास सैन्य शक्ति भी होती है, ठीक है, तो शक्ति के बिना शांति स्थापित नहीं हो सकती। लेकिन यदि बल के प्रयोग के साथ साथ वैधता भी हो जाए, बल प्रयोग के साथ साथ अगर पब्लिक उसको वैध भी मानने लगे कि भी हाँ नहीं बल प्रयोग सही किया गया, अगर बल प्रयोग के साथ साथ वैधता का भी प्रयोग हो जाए, जुड़ जाती है, तो वो सत्ता का रूप धारण कर लेती है, तो वो सत्ता बन जाती है। तो बल प्रयोग में वैधता जुड़ जाती है तो वो सत्ता बन जाती है। जैसे एक थानाधिकारी की सत्ता क्यों है? क्योंकि उसमें उसके कानून रूप से उसमें वैधता है और वो उसका प्रयोग भी कर सकता है, बल प्रयोग कर कर और भीड़ को शांत कर सकता है। तो जब बल प्रयोग में वैधता जुड़ जाती है तो वो सत्ता बन जाती है, ठीक है। और समाज में व्यवस्था बनाए रखने के लिए शक्ति और सत्ता दोनों एक दूसरे के प्रयोग पूरक हैं, ठीक है। तो शक्ति और सत्ता इन दोनों का प्रयोग अगर हो जाए, ये दोनों एक दूसरे के पूरक है, शक्ति है और सत्ता नहीं है तो पब्लिक उसका कहना नहीं मानेगी। और शक्ति के साथ साथ अगर सत्ता है तो हम कह सकते हैं कि दो जो है अधिक लंबे समय तक पद पे बना रह सकते हैं। और जब शक्ति व सत्ता में वैधता जुड़ जाती है, इसमें वैधता भी तीसरा गुण और जुड़ जाता है, शक्ति प्लस सत्ता प्लस वैधता, तो नागरिक उस सत्ताधारी के आदेशों का पालन अपना कर्तव्य मान करके करते हैं और तीनों चीजें होने पर ही वह लंबे समय तक शासक बना रह सकता है। ठीक है, लंबे समय तक शासन करने का आधार, जैसे इंदिरा गांधी ने लगातार लंबे समय तक शासन किया था, पंडित जवाहरलाल नेहरू ने लंबे समय तक शासन किया था, तो शक्ति के साथ साथ सत्ता थी और वैधता का गुण तो उसमें था ही, इसलिए वो लंबे समय तक शासन कर सकते हैं। ठीक है भाई, तो आज का हमने जो है शक्ति, सत्ता और जो सेकंड चैप्टर है वैधता, उन तीनों का हमने अं-, अं-, अंतर पढ़ लिया था, तीनों का गुण पढ़ लिया था। ठीक है, और शक्ति, सत्ता और वैधता में संबंधों का भी अध्ययन कर लिया था कि शक्ति के बिना समाज में शांति स्थापित नहीं हो सकती। ठीक है, और बल प्रयोग के साथ साथ अगर वैधता हो जाए तो वह सत्ता का आधार बन जाती है। ठीक है, और अगर केवल शक्ति का प्रयोग करेंगे तो एक बार तो आप शक्ति का प्रयोग कर सकते हो, लेकिन पब्लिक फिर जो है वो क्या करेगी, विद्रोह कर देगी, क्योंकि जनता ज़्यादा लंबे समय तक आप बल प्रयोग का सहारा नहीं ले सकते। ठीक है, जितनी भी क्रांतियां हुई है, चाहे फ्रांस की क्रांति हो चाहे रूस की क्रांति हो, उन सब का कारण क्या है, चाहे अठारह सौ सत्तावन की क्रांति हो भारत में, तो उसमें बल प्रयोग था, शक्ति केवल शक्ति थी, वैधता नहीं थी। और सत्ता और शक्ति के साथ साथ अगर वैधता का गुण जुड़ जाए तो हम कह सकते हैं कि वह शासन लंबे समय तक बना रह सकता है और लंबे समय तक हजारों अनुयायी उनका कहना मान सकते हैं। ठीक है, तो भाई आज का हमारा चैप्टर पूरा हो गया। सेकंड चैप्टर जो था शक्ति, सत्ता और वैधता, इन तीनों में हमने अंतर पढ़ लिया था, इन तीनों में हमने संबंध पढ़ लिया था। ठीक है, कि भाई शक्ति पावर क्या है, लेजिटिमेसी यानी वैधता क्या है, और सत्ता यानी अथॉरिटी क्या है, तीनों में हमने अंतर पढ़ लिया था। ठीक है भाई, तो आज के लिए इतना ही। कल हम नेक्स्ट चैप्टर जो है थर्ड चैप्टर पढ़ेंगे, जो है धर्म, उसके बारे में। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।